हेई गाइज वाससफ वेलकम बैक टो माई चानल तो यार जैसे का आप देख सकते हैं मेरे हाथ में यह पोको का लेटेज दिवेज जिसका नाम है पोको X2 और आज मैं आपको इसके कुछ हिडन फीचर्स के बारे में बतना है लो तो हाँ इसके बारे मैंने फुली डिटेल में एक वीडियो बनाई को कोण से टीप से एंट्रीस मिल जाते है शेटिंग में सब कुछ विडियो बनाायां से यह और यहां पर मैंने फूरी मतलब फूरी पूरी बनाव जितने भी हाँ पर जो फीचर्स त cap बनाई जाता है। इसके जुके में hidden features के बारे में आपको बाताना वालों तो make sure वीडियो भी आपको definitely अच्छे लगीगी आगर आप fully detail में वीडियो देखना चाहते हैं तो icard में वह वाली वीडियो देखने के ले मल जाएगी वह वीडियो देख सकते हैं क्योंकि ऐसे वीडियो वनर में काफी जादा मेनत लग जाते हैं तो एक लाइक कर दीजे वो साथ इसाथ Poco X2 के आने वाले वीडियो को देखने के लिए चानल को जरूर सस्क्रब करकर साथ का बेल अकाने प्रेस करकर दीजे क्योंकि यहाँ पर आप Poco X2 के बारे में आपको भूछ सार वीडियो देखने के लिए मिलने वाले तो जरूर यह चैनल को अभी तक सस्क्रब नहीं किया है तो जरूर कर देजेगा अब पहली फीचर की बात करते है तो वह है यार इसका यह ना मतलब एक पंच होल कैमरा तो आप देख सकते हैं यह जोकी पंच होल कैमरा देखने के लिए मिल जाते है इस डिस्पले के अंदर ही यहाँ पर आपको कोई भी ASE पहीं है नोच याई इसमें जाने के बाद यहां पर आपको पहला ही! ओप्ष्ण देखने कि लिय легких आइ taken स्फी मिल जाले शरी उप्ष्ट के जाते है कि आपको किस तरह से नोच को मिलेगी अगर दुसरे उपर क्लिक करते हो तो यहां पर आप देख सकते हैं सिर्फ जो हमारा टाइमिंग गे ओ देखेगा आप देख सकते हैं पूरी तरह से टाइमिंग भी निचे आ चुका है जो हमारे बैटर का प्रसेंटेज है वह भी यहां पर से निचे आ चुका है लेकिन by defaultly अगर आप fingerpin register करते हो तो वहाँ पर आपको क्या होता है touch के साथ साथ जो आपको fingerpin का button है यानि जो power का button है उसे भी प्रेस करना पड़ता है सिर्फ touch करके यह जो कि unlock नहीं होता है आपको एक setting करना पड़ेगा जाना पड़ेगा आपको setting में जाना पड़ेगा आपको password है security में यहाँ पर आपको fingerpin sensor में और वहाँ पर जाने के बाद आपको एक option देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ पर की fingerpin regulation जो method है वो आपको किस तरह से रखना है यान कि आपको button को press करना है तो आप press के उपर ही by defaultly यह जो की set होता है तो आपको touch करकर unlock करना है तो यह आपको touch के उपर आपको set करकर रखना पड़ेगा जब आप touch के उपर set करेंगे तो यहाँ पर से देख सकते हैं सिधा आपको सिर्फ touch ही करना है और आपको phone है unlock हो जाता है तो यह भी आपको इसके साथ आपको देखने के लिए मिल जाएगा तो यह काफी अच्छी बात मुझे लगी साथी साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी तदा बड़ा display देखने के लिए मिल जाता है यान 6.67 का आपको fully HD plus का आपको display देखने के लिए मिल जाता है तो अगर यहाँ पर आपको जो buttons देखने के लिए मिल जाते है जो के निचे के site में निचे chin में अगर आप उसे भी hide करना चाहते हो उसे भी आप बड़े आरम के साथ hide कर सकते हैं अगर जयसे का पर फूल स्क्रीन के उपर आपको क्लिक करेंगे सो यहाँ पर आपको कुछ जो की टेस्टे हो देना पड़ेगा कि आपको कैसे आपको क्या कुछ करना है सो learn के उपर आपको क्लिक कर देना है उसके बाद जिस तरह से यह जो कि आपको करने के लिए बोलता है सो उस तरह से आपको यहाँ पर से कर देना है I am done के उपर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर से देख सकते हैं जो मेरे बटन से गाये फोर्चोके और यहाँ पर अगर मुझे आपको home screen में लेके जाना है जो बीच में से आपको उपर के तरफ प्रेस कर देना पड़ेगा और सिधा आपको home screen पर चले आजाएगा अगर आपको back आना है तो फिर से जाते हो में setting पर अगर आपको back आजाना है तो इस side से swipe करेंगे तो यह आपको home screen में आजाएगा अगर आपको फिर से back करना है तो यहाँ पर आपको इस side से भी करेंगे तो भी आपको जो कि चले आजाता है अगर आपको रेसेट आप जैकने तो होम स्क्रीन के ऊपर जैसे टच करको होल्ट कर देना पड़ेगा आपको जो कि रिसेंट यहाँ पर जो कि ओपन करकर आ जाते हैं सो कुछ इस तरह के से आपको यहाँ पर फूल स्क्रीन जेस्टर भी देखने के लिए मिल जाते हैं अगर आपको उसे बन करना है यानि कि आपको 120 हर्स रिफ्रेश रेट का जो कंटेन है अगर आपके पास नहीं आपको उसे बन करना चाहते हो तो उसके लिए भी जाना पड़ेगा आपको सेटिंग में डिस्प्ले मे जाना पड़ेगा और यहां पर आपको रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिल जाता है तो यहां पर 60 हर्स पर यहां पर जो कि में रखा हुआ है क्योंकि मतलब पब्चाने के लिए मैंने 60 हर्स के ऊपर इसे जो की सेट करके रखा आगर आपको भी बैटर आपको बचा नही है कि सेव बैटरी और यहां पर अगर 120 हर्स रिफ्रेश रेट के साथ अगर आप करेंगे तो यहां पर आपको बैटर कॉलिटी देखने के लिए मिलेगी लेकिन मेरे सबसे अभी इंडिया में इतना ज्यादा कंटेंड नहीं है कि आपको 120 हर्स रिफ्रेश की जरूत पड़ चैन ay को स्क आपको के अन्डर ऊसमीं जाने के बाद जाना पड़ेगा आपको यहां पर लॉज स्क्रेन में जाने के फोन को बंद कर देना है वह जए से आप यहां पर double प्रेस करेंगे सो यहां पर से देख सकते हमरे जो कि स्क्रीन है ओ ओ होम स्क्रीन में चली आ जाती है सो कुछ इस तरह के से भी आपको देखने के लिए मिल जाता है सिम उसी तरह के से अगर आपको फोन को लॉक करना तो उसे आपको on करके लेना है और जाना है आपके home screen में और यहाँ पर आपको क्या करना है double tap करना है double tap करेंगे तो यह आपका phone बंद हो जाएगा फिलाल यहाँ पर से मैंने यहाँ पर बंद करके रखा है क्योंकि मतलब मेरे home screen के ओपर काफ़ सारा app से आपको बंद करके रखा है तो आप यहाँ पर से एनेबल करकर उसमें जो कि आप मजा ले सकते हो याना कि double tap करका आपको home screen को आप बंद भी कर सकते हो और यार एक last feature आपको बताना चाहूंगा जो कि यह काफ़ जीदा useful है आपको जो कि प्रैवेंस से को और भी बढ़ावा दे और यहाँ पर आपको दो बार स्वाइब करना पड़ेगा जैसे आप दो बार स्वाइब करेंगे तो यहाँ पर आपको एक last screen और जो कि पैटन देना पड़ेगा उसे देने के बाद यहाँ पर आपको करना है add apps के उपर क्लिक कर देने के बाद जैसे कि हमारे घर में कापच जो चोंटे बच्चे जो के यहार गेम loc कर सकते हैं यहां पर समय 역시 के कलिक Κई यहांपर से देख साती है वो वाली यहां पर जो game थी हो हमारे चली गई है तो इसी तरह किसे अगर आपको उस जो कि एपस को एक्सेस करना है यानि कि उसे फिर से वापस लाना है या फिर उसे open करना है तो simply over आपको यहां पर से swipe करना पड़ेगा यहां पर मैं आपको फोन को और भी ज्यादा कुपसरत बना देते और भी आपको जो की इंटर मतली यूजर एस्परेंस को एक नेश्ट लेवल पर लिकी जा सकते हो अगर आप यह वीडियो आपको थूड़ सी भी अच्छे लिगो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजे चानल को यार जरू सस्क्रा मुषम भरी उड़ो के साथ में तब तक लिए खोश रहें और गुड़ बाए